Hello everyone, welcome to our new vlog Oj ki khoj। तो आज हम जा रहे हैं गर्मियों की छुट्टियों के लिए एक swimming pool रिजॉर्ट में।
वहाँ पे राफ्टिंग पर है, वो दूर है। अट्ठाईस सौ। देखो मामा, मैं खड़े होके
जैसा कि आप देख सकते हैं ओज बहुत ही एक्साइटेड है जाने के लिए, बट रास्ते में बहुत सारा ट्रैफिक जैम भी है। और ये ओज के कज़न्स वेदांश, ये हमारा आबू और ये ओज ये बोल रहे हैं देखो रोड पे कितना ट्रैफिक है, हम कब पहुंचेंगे, हम कब।
और आप देख सकते हैं प्रकृति के नज़ारे जो बहुत ही खूबसूरत होते हैं। हाँ, गर्मियों में थोड़े से पेड़ जो होते हैं वो पीले और ड्राई हो जाते हैं, बट जब ये बरसात होगी तो ये एक सुंदर जन्नत बन जाता है। और आप देख सकते हैं हमारे आगे राफ्टिंग की गाड़ी जा रही है और यहाँ से हम होते हुए जाएंगे अपने रिजॉर्ट की तरफ। और ये जो है नीलकंठ वाली रोड है, कुछ लोगों को अगर नहीं पता होगा तो यहाँ से नीलकंठ भी जाते हैं। और आप इधर देख सकते हैं सामने से गंगा जी पहाड़ों के बीच से निकलती हुई आती है और लोग जो है यहाँ पर राफ्टिंग करते हैं। बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे राफ्टिंग करने आते हैं, आप देख भी सकते,
बट हम लोग मैनेज कर लेते हैं। और ये देख सकते हैं गंगा जी में राफ्टिंग हो रही है जो जून एंड तक बंद हो जाती है, क्योंकि अब रेनी सीज़न स्टार्ट हो जाता है जुलाई से, तो जून में उसको बंद कर देते हैं। और ये हम लोग एंजॉय करते हुए जा रहे हैं सब, हमने म्यूज़िक लगा रखा है अपनी गाड़ी में और हम बच्चे सब मज़े करते हुए जा रहे हैं। और हमारे रास्ते में देखने के रिवर भी आई है, तो हम रिवर को क्रॉस करके अपने रिजॉर्ट की तरफ जाएंगे। और ये देख सकते हैं एक कुत्ता भी नहा रहा है, यानी इतनी गर्मी थी यहाँ पे कि हर किसी को पानी ही चाहिए था। और ये देख सकते हैं हम लोग आगे जाते हुए बहुत ही सुंदर नज़ारा था, एकदम नेचर से कनेक्टेड था। जिन लोगों को नेचर से जुड़ी चीज़ें ज़्यादा पसंद आती है उनके लिए ये जगह बिल्कुल परफेक्ट है, आप भी यहाँ आ सकते हैं।
फिर हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ते गए अपने लोकेशन की तरफ। और ये देख सकते हैं कितना सनी डे है और चारों तरफ जो है पहाड़ ही पहाड़ है। ये देखो बहुत ही सुंदर।
तो पहुंच गए हम अपनी लोकेशन पे। आप देख सकते हैं ग्रीन ग्रास, और ये हमने अपनी गाड़ी खड़ी करी और अब हम चलते हैं आगे की तरफ। यहाँ पे रहने के लिए भी बहुत अच्छा है, रूम्स बने हुए हैं, swimming pool है, बच्चों के खेलने के लिए आगे गार्डन है और बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी कर सकते हो आप अपने बच्चों के साथ। और ये देख सकते हैं इतना सुंदर गार्डन है, बट गर्मी बहुत थी तो हम लोग एंजॉय नहीं कर पाए उस गार्डन को ज़्यादा, बट हाँ हमने वाटर का बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। फिर धीरे धीरे हम लोगों ने सारी जगह को देखा। फिर ओज को बोला मुझे गार्डन में जाना है। I was so excited कि कितना सुंदर लग रहा है मम्मी। मैंने कहा हाँ, एक झूला भी था बच्चों के लिए। फिर हम लोग ऊपर की तरफ गए। इतना एस्थेटिक है। ये ओज की मामी है जिसको पकड़ के लेके जा रही है। फिर हमने कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करी, उसके बाद हम स्विमिंग के लिए गए। और आप देख सकते हैं हमारी पूरी बच्चा गैंग, सब लोग स्विमिंग में लगे हैं। मेरे को थोड़ा डर लग रहा था ओज के साथ नहाने के लिए, क्योंकि अभी बहुत छोटा है और ये थोड़ा सा you know चंचल जैसा है, तो थोड़ा मैं स्कैर्ड हो रही थी स्टार्टिंग में। बट धीरे धीरे जब वो वाटर के यूज टू हो गया then I relax. वो जब अपने मामा के साथ चला गया, उसके मामा ने उसको कंधे पे बैठा रखा है और वो मस्ती करता हुआ आप देख सकते हैं। ओज उसके मामू डांस करते हुए, ये ओज की सिस्टर है। और सब बच्चे नहाते हुए, मतलब एक तरह से एक प्राइवेट पूल जैसा हो गया हम लोगों के लिए। इसमें कोई और नहीं था, बस एक हमारी पूरी फैमिली थी, इसमें उसके मामा, मौसी और हम लोग थे। तो एक फैमिली थी। ये उसकी बिग सिस्टर है और ये देखो स्विमिंग करते हुए। और धीरे धीरे हम लोग इसको छोड़ने लगे पानी में ताकि इसका जो वो है कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाए। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये प्रॉपर्टी के कि कहाँ क्या कैसा है। ये देख सकते हैं swimming pool है, पीछे रेस्टोरेंट भी बना है इसमें, आप यहाँ पे खाना खा सकते हैं। ऊपर रूम्स बने हुए हैं और चारों तरफ जो है नेचर है। आप देख सकते हैं पहाड़ों के बीच में ये बना हुआ है। और यहाँ का जो स्टाफ है बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है, हर कोई आपसे कोऑपरेट कर रहा है और तो आपको पूछ रहा है कि एक चीज़ के लिए जो आपको चाहिए आप दे बता सकते हैं, वो आपको अवेलेबल कराएंगे। और ये देखें अरोमा, इस जगह का नाम है अरोमा और बहुत ही सुंदर है ये। आप यहाँ पे अपनी family के साथ बहुत इंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए ओज।
ये ओज आया है, ये बताने लगा मम्मी हमारी गाड़ी किधर है, हम लोग की गाड़ी वो रही। और बहुत हैप्पी हुआ है। ये इसकी कज़न है और ये दोनों बहुत मस्ती करते हैं। और ये मुझे बता रही है हम लोग क्या क्या करा, हमने कैसे कैसे प्ले किया। फिर ओज भी फॉलो करने लगा उसको।
आप देख सकते हैं हम लोग नीचे की तरफ जो है वो रूम्स बने हुए हैं। बहुत ही अट्रैक्टिव लोकेशन थी, बहुत ही मतलब सुंदर जिसे बोलते हैं। हम लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय किया हम लोगों ने यहाँ पे। देख सकते हैं, मैं तो यहाँ का नज़ारा ही देख के मेरा तो मन इतना खुश हुआ। जिन लोगों को नेचर बहुत पसंद है उनके लिए तो ये हंड्रेड परसेंट जन्नत है एक तरह से। और क्यों भी ना हो, नेचर से जुड़ी चीज़ें खूबसूरत जो होती है। और हम लोग सब अब जाने के लिए हो गए क्योंकि शाम हो चुकी है। यहाँ पे हमने बस हमारा डे ही प्लान था क्योंकि हमारे घर से थोड़ा पास है, हम लोग ऋषिकेश से तो ज़्यादा दूर नहीं है। बट हाँ, कभी नेक्स्ट टाइम हम लोग आएंगे तो हम लोग यहाँ पे स्टे करेंगे। तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी यहाँ पे हम रात को क्या-क्या एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, बॉनफायर। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। हमारे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना।